हेलो दोस्तों, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक आज हम करने वाले हैं। हम सुनते हैं hatchback, sedan, M U V, S U V, ये होता क्या है, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो देखिए, आप देखेंगे तो हमारे पास इंडिया में बहुत सारा अलग अलग ये ब्रांड आते हैं, बॉडी कार बॉडीज आती हैं। तो इसमें हमारे पास क्या होता है कि हम सबसे पहले समझेंगे वो टाइप है हमारे पास hatchback. तो hatchback इस तरह से हम समझते हैं, बार बार सुनते हैं hatchback, तो hatchback होता क्या है। देखिए, इसको अगर आप डिफाइन करना चाहते हैं तो एक्चुअली क्या है, आप इसमें अलग अलग कंपार्टमेंट देखते हैं। अगर आप देखोगे तो ये इंजन का कंपार्टमेंट माना जाता है और यहां पे एक कंपार्टमेंट माना माना जाता है ये वाला सारा। इसमें अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे पैसेंजर पैसेंजर और आप बोलोगे सामान यहाँ रखते हैं। तो एक्चुअली क्या होता है, इन दोनों के बीच में कोई बीच में डिवाइडिंग लाइन नहीं होती, डिवाइड नहीं कर रखा होता, आपस में ओपन होता है पीछे से। आपने देखा होगा हमेशा इस चीज को, तो यहां से ओपन होता है पीछे से। तो इस तरह से मैं आपको दिखाता हूं, यहां पे आप देखिए, ये बैक साइड देखिए, तो गाड़ी जो होती है ना, इसके एक ही मतलब एक ही कंपार्टमेंट में सब कुछ होता है। तो आपका आगे वाले बैठने वाले, पीछे वाले और लगेज, ये सब कुछ एक ही कंपार्टमेंट में जब फिक्स हो जाता है तो उसको हम क्या कहते हैं, hatchback बोल देते हैं। उसको क्या कहते हैं, hatchback. बात समझ आ गई, सिंपल। तो क्योंकि कई बार दिमाग में आता है यार ये इसमें और sedan में क्या डिफरेंस है। तो अगर आप नेक्स्ट और इसमें भी और टाइप्स क्या है, देखिए hatchback में अगर आप देखेंगे इंडिया में कौन कौन सी, ऑल्टो गाड़ी ये hatchback है, ग्रैंड आई टेन ये hatchback है, तो यहाँ पे टियागो देखोगे तो hatchback है, बलेनो देखोगे तो hatchback है। इस तरह की hatchback गाड़ी बहुत सारी अलग अलग होती है, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं, गाड़ियां बहुत सारी हैं, अलग अलग ब्रांड की, अलग अलग मॉडल नेम से आती हैं, लेकिन अभी तक मैंने यहाँ पे आपको ऑप्शन दी है यहाँ पे चार। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि hatchback क्या होता है। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास sedan. अब sedan में क्या होता है, इसमें डिफरेंस क्या है, इसमें हमारे पास ये कंपार्टमेंट तो है, इंजन है यहाँ पे बैठने वाला, और यहाँ पे ये तीसरा जो है वो कंपार्टमेंट अलग होता है। अगर आप sedan गाड़ी में देखोगे कोई भी सामान आपको उतारना है तो आप यहां से नहीं ले सकते, यहां से नहीं ले सकोगे, आपको पीछे से जो डिक्की होती है उसको ही ओपन करना पड़ेगा, ठीक है। बैक साइड जाना पड़ेगा, उसको ओपन करना पड़ेगा। ये नहीं है कि मतलब इसके साथ मिक्स है, तो एक ही कंपार्टमेंट नहीं है, ये अलग अलग कंपार्टमेंट होते हैं। अगर हम देखेंगे sedan गाड़ी में तो ये देखिए हमारे पास जो स्पेस है वो इसको हम कहते हैं बूट, बूट स्पेस कह देते हैं, बूट स्पेस। तो ये बूट स्पेस जो है वो अलग है दूसरे से। तो यहां अगर आप यहां से अंदर से का चाहोगे सामान निकालो, निकाल नहीं सकते आप। तो ये बूट स्पेस एक स्पेशल इसमें ये फीचर आया था कि ये बूट स्पेस ज्यादा होता है, ठीक है, इसमें बूट स्पेस ज्यादा होता है। ये हमारे पास sedan गाड़ी आ जाती है, तो आप sedan गाड़ी को इस तरह से समझ सकते हैं। तो sedan गाड़ी बहुत अलग अलग तरह की इंडिया में आती हैं, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास थोड़ी सी मैंने इमेजेस डाली हैं जिससे आपको समझ आ सके। तो आम जो हम ना समझते हैं सेडान और hatchback में डिफरेंस अगर समझते हैं, सिंपल सी बात है, स्विफ्ट गाड़ी जो होती है, आम स्विफ्ट आती है, वो हमारे पास hatchback आती है। स्विफ्ट डिजायर जो होती है वो हमारे पास सेडान बन जाती है। hatchback और सेडान में यहाँ पे डिफरेंस क्रिएट हो जाता है। बात समझ आई होगी आपको, सिंपल सी बात है। तो ये हमारे पास डिफरेंस है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है एसयूवी। एसयूवी कहते हैं हम स्पोर्ट्स यूटिलिटी व्हीकल को। स्पोर्ट्स यूटिलिटी व्हीकल क्या है कि हम देखिए ऑफ रोडिंग, आप कहीं मस्ती करना चाहते हो, आप पहाड़ों में लेके जाना चाहते हो, आप ऑफ रोड कहीं लेके जाना चाहते हो, तो हमारे पास एसयूवी गाड़ी सबसे अच्छी रहती है। इसमें हमारे पास क्या रहता है कि एक तो इसकी हाइट ज्यादा होती है, एसयूवी गाड़ी की हाइट ज्यादा होती है, और सबसे और हम धीरे धीरे बढ़ेंगे, car that sits high off the ground, तो हाई होती है, ग्राउंड से भी हाई होती है। तो आप इसको देखोगे तो ग्राउंड से भी क्लियरेंस जो होती है वो ज्यादा होती है। बाकी गाड़ियां जो होती हैं उनकी जो ग्राउंड क्लियरेंस होती है वो कम होती है, तो आप ऑफ रोडिंग नहीं कर सकते उसके कारण, ठीक है। तो यहां पे क्या है कि इसकी हाई होगी, plus it has four wheel drive and rugged style. तो हमारे पास फोर व्हील ड्राइव होता है, तो एसयूवी हम उसको कह देते हैं, फोर व्हील ड्राइव हो और रग्ड स्टाइल हो उसका, मतलब पूरा फंडा तकड़ा हो उसका। और इसमें क्या है कि चैसी जो यूज करते हैं वो लैडर फ्रेम चैसी यूज करते हैं। अब लैडर फ्रेम चैसी किसे कहेंगे हम, जो ट्रक के लिए यूज करते हैं ना चैसी, वो वाली चैसी हम एसयूवी में यूज करते हैं, स्पोर्ट्स यूटिलिटी व्हीकल, इसलिए ये खास मानी जाती है। ओके, तो आप देखोगे यहां पे भी देखोगे तो हमारे पास ये ग्राउंड क्लियरेंस दिखा रखा है और प्लस चैसी भी दिखा रखा है कि हमारे पास बड़ी जो एसयूवी गाड़ियां इस तरह से होती हैं। फॉर्च्यूनर जो है आम एग्जांपल है इसकी एसयूवी की, स्पोर्ट्स यूटिलिटी व्हीकल की। आप देखोगे फॉर्च्यूनर कितनी ऊंची होती है, तो ये फॉर्च्यूनर गाड़ी है, ये एसयूवी की एक एग्जांपल है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास, देखिए इसमें एक और आ जाता है जिसको हम कहते हैं कॉम्पैक्ट एसयूवी। एसयूवी और कॉम्पैक्ट एसयूवी में डिफरेंस है, वो क्या डिफरेंस है देखिए, the ride height of an S U V is higher than compact S U V. तो राइड हाइट जो है कॉम्पैक्ट एसयूवी की कम होती है, एसयूवी की ज्यादा होती है। तो फॉर्च्यूनर की हाइट ज्यादा है, हमें इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आगे देखिए, it gives a clear clear look ahead and a more prominent sitting position, तो हमारे पास अच्छा इसमें होगा। And this makes a for a dominating presence. Dominating presence भाई तगड़ा ही बंदा होगा जिसके पास एसयूवी गाड़ी है, फॉर्च्यूनर है, ठीक है। A compact S U V on the other hand might have a higher ride height than say sedan. Sedan से तो ज्यादा है, जो हमारे पास क्या है कि बीच का आ गया रास्ता, हमारे पास कॉम्पैक्ट एसयूवी क्या आ गया, सेडान से तो हाइट ज्यादा है लेकिन एसयूवी से कम है, एसयूवी से कम है। तो आप इसको इस तरह से समझ सकते हैं मेरे भाई कि हमारे पास जो सेल्टोस गाड़ी है, किया की सेल्टोस गाड़ी है, वो हमारे पास कॉम्पैक्ट एसयूवी है। ये एसयूवी हम कह देते हैं लेकिन ये कॉम्पैक्ट एसयूवी में आती है।
तो ना इसमें फोर व्हील ड्राइव मिलेगा आपको, टू व्हील ड्राइव मिलता है। तो हमारे पास ये होता है एसयूवी और कॉम्पैक्ट एसयूवी में डिफरेंस। तो हम जब इसको देखते हैं, देखिए टाटा की नेक्सन आती है, ये भी हमारे पास कॉम्पैक्ट एसयूवी आती है। तो महिंद्रा की एक्सयूवी थ्री हंड्रेड आती है। अब इन्होंने दिमाग घुमा दिया, एसयूवी देखो यहाँ पे ना, यहाँ पे लिखा होता है एसयूवी, एसयूवी तो समझ आ गया एसयूवी, अब ये एक्सयूवी क्या आ गया? तो ये एक्सयूवी कुछ नहीं है, महिंद्रा ने अपनी गाड़ियों का एक ब्रांडिंग की हुई है एक्सयूवी के नाम से, कि स्पोर्ट्स यूटिलिटी एसयूवी है, लेकिन उसको क्या किया हुआ है, एक्सयूवी अपना ब्रांड मॉडल नाम दिया हुआ है। ये आपने इसमें कंफ्यूज नहीं होना कभी भी। तो एक्सयूवी जो है हमारे पास थ्री हंड्रेड, वो हमारे पास कॉम्पैक्ट एसयूवी आ जाती है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाती है क्रॉस ओवर एसयूवी। अब क्रॉस ओवर एसयूवी क्या है, इसमें इसको किस तरह से लिखेंगे, देखिए cross over utility vehicle C U V, C U V, और लोग बहुत कम इसका नाम बोलते हैं, सीयूवी बहुत कम बोलते हैं, एसयूवी एसयूवी उनको ज्यादा पता होता है, सीयूवी कम पता होता है। तो ये जो गाड़ी है ये एस क्रॉस गाड़ी, देखो मारुति सुजुकी एस क्रॉस आती है, ये हमारे पास जो होती है वो हमारे पास क्रॉस ओवर गाड़ी आ जाती है। अब डिफरेंस क्या है सीयूवी और एसयूवी में, वो डिफरेंस यही है, देखिए the difference between C U V and S U V is the chassis which lies beneath. तो जो चेसी है वो उसमें है। Technically the S U V uses truck chassis while a crossover employs a car chassis. तो वहां पे हम ट्रक की चेसी यूज कर रहे हैं, यहां पे कार की चेसी यूज कर रहे हैं। डिफरेंस हो गया, कार की चेसी यूज कर रहे हैं, इसलिए ये डिफरेंस हमारे पास क्रिएट हो जाता है। नेक्स्ट हमारे पास आता है M U V, multi multi utility vehicle, multipurpose utility vehicle भी बोल देते हैं। तो इसमें क्या है कि जब हमारे पास सेवन सीटर गाड़ी आ जाए, ठीक है, एक यहां पे भी ड्राइवर वाला आ गया, बीच आ गया, पीछे बैठने के लिए आ गया, तो इसको हम क्या कहते हैं एमयूवी। एमयूवी गाड़ी जैसे इनोवा गाड़ी होगी, अर्टिगा गाड़ी होगी, ये गाड़ियां जो है हमारे पास वो एमयूवी में आ जाती है। इसमें इवन आप कहीं पे ट्रांसपोर्ट के लिए भी यूज कर सकते हो। इसको आप चाहे एज ए टैक्सी भी यूज करते हैं, आपने देखा होगा, ठीक है। और ये एमयूवी इसलिए कहते हैं इसे, ठीक है, मल्टीपर्पज यूज है इसका, इसलिए एमयूवी बोल देते हैं। तो ये देख सकते हैं आप अर्टिगा, एक्सएल सिक्स, ये गाड़ियां जो आती हैं एमयूवी आ जाती हैं, ठीक है। किया की ये आई है कैरेंस, ये भी नई जो गाड़ी आई है ये भी एमयूवी है। अब देखिए को, कूप गाड़ी या कोप कह देते हैं, कोई कूप बोल देता है इसे। इसमें हमारे पास क्या है, सिटिंग वही है, चार पांच बंदों की सिटिंग है, आगे भी है पीछे भी सिटिंग है, लेकिन इसमें एक है कि दरवाजा एक रखा होता है इसमें।
डोर जो है वो एक रखा होता है, उसको कूप गाड़ी बोल देते हैं, कोप कोप बोलते हैं, कूप बोल देते हैं। तो वो गाड़ी हमारे पास इस तरह से होती है, आपको डिफरेंस पता लग जाएगा सब गाड़ियों में। अब एक आती है कन्वर्टिबल। कन्वर्टिबल में हमारे पास क्या है, ओपन गाड़ी है, ठीक है, जब चाहे ओपन कर ले, जब चाहे कवर कर ले, इसको हम खोलेंगे उसको बंद कर देंगे। तो ये गाड़ियां जो होती हैं वो कन्वर्टिबल गाड़ियां आ जाती हैं। तो ये था हमारे पास संक्षेप में, मैंने संक्षेप में बना बताने की कोशिश की कि हमारे पास अलग अलग टाइप्स कौन सी आती है कार की। I hope कि अब आपको दिखेगी, मतलब कार जाती हुई दिखेगी तो आप बोल सकोगे कि ये कौन सी गाड़ी जा रही है, सिडान जा रही है, ये एसयूवी जा रही है, कॉम्पैक्ट एसयूवी जा रही है, कोई भी बोल सकते हो। अब आप एक कमेंट बॉक्स में ये बताएं कि आपकी फेवरेट गाड़ी कौन सी है, सिडान है, एसयूवी है, कॉम्पैक्ट एसयूवी है या कौन सी है, ठीक है। हाँ, वो अलग बात है कि आप कहोगे नहीं सर मेरा तो सीधा बुगाटी तक ही है। अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, वहां तक हमने पहुंचना है। जो भी आपका सपना है वो आपने कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है कि आप कौन, आपको कौन सी गाड़ी अच्छी लगती है। Thank you so much. और अगर आप नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लें चैनल को, और आपको अगर अच्छी लगी है वीडियो, अच्छी लगी है का मतलब क्या होता है, लाइक करना, लाइक कर रहे हैं तो लाइक कर दीजिए मेरी वीडियो को। Thank you so much, next video में फिर से मिलेंगे।